हेलो स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट पेपर 2022 का जो है BL set उसका बात करेंगे। पहले physics पार्ट को देखेंगे, तो चलिए देखते हैं। इसमें पहला प्रश्न है, अवतल दर्पण के फोकस पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? जब वस्तु हमारी फोकस पर होती है तो उसका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, यानी कि जब फोकस पे है तो अनंत पर बनेगी, यदि वस्तु हमारी अनंत पे पहुंच जाएगी तो प्रतिबिंब फोकस पे बन जाएगा। फिर है, निम्न माध्यमों में प्रकाश की चाल न्यूनतम होती है, अपवर्तनांक बढ़ने के साथ साथ उसकी चाल कम होती जाती है। तो हीरे का अपवर्तनांक सबसे ज्यादा होता है, तो हीरे में इसकी चाल जो है सबसे कम होगी। अगला है, पांच ओम प्रतिरोध तार के पांच बराबर टुकड़ों में काटने पर प्रत्येक टुकड़े का द्रव्यमान कितना होगा? पांच टुकड़े कर दिए इक्वली इक्वली जो है, तो इसमें अनुपात समानुपाती होता है, यानी कि जो प्रतिरोध है वो लंबाई के समानुपाती अनुपाती होता है, तो बराबर बराबर बढ़ जाएगी, यानी एक एक ओम के सारे हो जाएंगे, तो इसका एक ओम आंसर आएगा। विद्युत शक्ति का मात्रक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति का जो सूत्र होता है वो होता है W upon T, P equal to W upon T. W मतलब जूल प्रति सेकंड, तो जूल प्रति सेकंड को ही हम क्या कहते हैं, वाट कहते हैं। विद्युत शक्ति का मात्रक वाट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो का वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है? ये पिछले भी बीजे सेट में भी आया था क्वेश्चन, और इसका जो मुख्य कारण है क्योंकि उसका जो दृष्टि क्षेत्र होता है वो ज्यादा होता है। उत्तल दर्पण जो है वो अपने से उस पे जो भी वस्तुओं का प्रतिबिंब बनता है वो छोटा प्रतिबिंब बनता है, और वो अपने पीछे के, जैसे ड्राइवर की सीट के पास लगा है तो जो पीछे से वाहन आ रहे हैं वो उनका छोटा प्रतिबिंब करके दिखा देता है, यानी कि उसका दृष्टि क्षेत्र ज्यादा होता है। इस तरीके से इसको आप समझ सकते हैं। ये मान लीजिए हमारा उत्तल दर्पण है, तो इस ये क्या करता है, इसका जो दृष्टि क्षेत्र है वो काफी ज्यादा होता है, मतलब ज्यादा चीजों को ये छोटा करके दिखा देता है। तो पीछे से जो वाहन आ रहे हैं उनका वो छोटा प्रतिबिंब करके उसमें दिखा देता है। और सबसे बड़ी चीज इसमें यह है कि दृष्टि क्षेत्र, इसका जो दृष्टि क्षेत्र है वो ज्यादा होता है। ये चीज बस याद रखनी, दृष्टि क्षेत्र अधिक होने के कारण इसका उपयोग किया जाता है। समतल दर्पण से इसका काफी ज्यादा होता है, इसलिए हम इसका प्रयोग करते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद क्या है। नेक्स्ट एक न्यूमेरिकल है। न्यूमेरिकल में कहा गया है कि एक अवतल दर्पण, अवतल लेंस की फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर है, वस्तु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि वस्तु का जिससे वस्तु का प्रतिबिंब लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर बने। तो हमको जो वैल्यूज दी गई हैं पहले हम वो लिख लेंगे। हमको यहाँ पे वैल्यूज दी गई हैं, सबसे पहले हमें फोकस दूरी दी गई है, तो फोकस दूरी अवतल लेंस की है तो इसकी एफ बराबर हो जाएगी माइनस का 30 सेंटीमीटर। फिर कह रहा है लेंस से कितनी दूरी पर रखें, यानी हमसे यू पूछा गया है, यू निकालना है। ध्यान रखिएगा यहाँ पे अवतल लेंस है इसलिए इसकी फोकस दूरी जो होगी वो माइनस में ली जाएगी। और प्रतिबिंब बन रहा है लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूर, प्रतिबिंब बन रहा है v बराबर माइनस बीस सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, लेंस सूत्र लगा देंगे। लेंस सूत्र, लेंस सूत्र हमारा क्या होता है, एक बटे एफ बराबर एक बटे वी माइनस एक बटे यू. हमको यहाँ पे क्या निकालना है, हमको निकालना है यहाँ पर यू। तो u बराबर हम इसको लिख सकते हैं, u बराबर हो जाएगा एक बटे यू बराबर एक बटे v माइनस एक बटे एफ, ये हो जाएगा। अब इसमें वैल्यूज पुट कर देते हैं, तो वन अपान यू बराबर v का मतलब है माइनस बीस, तो ये माइनस ऊपर चला जाएगा, एफ, एफ का जो माइनस है वो इसको प्लस कर देगा, तीस आ गया। तो सॉल्व करते हैं, एलसीएम इन दोनों का कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा तीन दूनी छह, यानी एलसीएम आ गया साठ, बीस तिया साठ प्लस तीस दूना साठ, ये वन अपान यू की वैल्यू आई। तो u बराबर हमारा हो जाएगा minus, sorry, one upon u is equal to हो जाएगा माइनस एक बटे साठ, यू बराबर हो जाएगा माइनस साठ सेंटीमीटर। यानी कि हमको वस्तु कहाँ रखनी होगी, साठ सेंटीमीटर दूरी पर रखनी होगी लेंस, अवतल लेंस के सामने। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है निकट दृष्टि दोष क्या है। निकट दृष्टि दोष क्या है इसके बारे में पूछा गया है, तो चलिए इसको देखते हैं। निकट दृष्टि दोष वह दोष होता है जिसमें हमें पास की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट नहीं दिखाई देती हैं। ये निकट दृष्टि दोष होता है और ये मुख्यतः कम उम्र में ही हो जाता है। क्यों होता है इसका यदि हम कारण की बात करें तो इसमें हमारे जो नेत्र के गोलक का जो व्यास है वो कम हो जाता है, तो प्रतिबिंब रेटिना के पहले ही बनने लगता है। इसको एक चित्र के द्वारा हम समझेंगे। या जो नेत्र लेंस की जो फोकस दूरी है वो कम हो जाती है, इसकी वजह से हो जाता है। पहले तो हम दोष को डिफेक्ट करते हैं, देखिए कैसे। एक हम मानव नेत्र बना लेते हैं सिंपली ऐसे करके ये बना लिया।
तो ये जैसे किरणें आ रही हैं, मान लीजिए दूर किसी स्थित वस्तु से, जब ये किरणें आ रही हैं तो ये रेटिना से पहले ही मिल जाती हैं। यानी कि रेटिना हमारा कहाँ है, यहाँ पे है, और किरणें मिल गई उससे पहले ही यहाँ पे हमारा इमेज बनने लगता है। तो ये डिफेक्टेड हो गया। अब इस डिफेक्ट को दूर कैसे करते हैं, तो दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, बीच में एक अवतल लेंस, ऐसे ये मान लीजिए हमारी आई है, और जो किरणें आ रही थी उनके बीच में हम एक अवतल लेंस रख देते हैं। तो जो दूर वस्तु स्थित वस्तु किरणें आ रही थी वो जब यहाँ पे पहुँचती हैं तो थोड़ा सा इनको ये फैला देता है, ऐसे करके जब फैला देता है तो फिर ये रेटिना पर, सॉरी, रेटिना पर मिलने लगती हैं और यहाँ इनका प्रतिबिंब बन जाता है, रेटिना पर आई प्रतिबिंब बन जाता है, यानी कि ये दोष करेक्ट हो जाता है। तो इस दोष को हम कैसे दूर कर सकते हैं, अवतल लेंस के द्वारा। अवतल लेंस का प्रयोग करके हम इस दोष को दूर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है तीन का, एक अवतल दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक तथा बड़ा, यानी प्रतिबिंब हमको कैसा बनाना है, वास्तविक है तथा बड़ा प्रतिबिंब है बनाना है। तो हमें बतानी है कि वस्तु कहाँ रखनी है, वस्तु की स्थिति किरण आरेख के द्वारा बतानी है। तो देखिए कैसे इसको बनाना, फिगर बनाना है। जो आपने छह स्थितियाँ पढ़ी थी उन्हीं में से एक स्थिति पूछ दी है आपसे। तो जिस स्थिति में वास्तविक और बड़ा प्रतिबिंब बनता हो वो बनानी है। तो देखिए चलिए अवतल दर्पण बनाते हैं सबसे पहले। हम्म। ये हमारा अवतल दर्पण है, मान लीजिए एम वन एम टू एक अवतल दर्पण है, ये इसका ध्रुव है। मुख्य अक्ष खींचते हैं, ये मान लीजिए इसका फोकस है और ये इसका वक्रता केंद्र। ध्यान रखना है ये दूरी बराबर होनी चाहिए, पी एफ और एफ सी बराबर होनी चाहिए। देखिए जब अनंत पे वस्तु होती है तो फोकस पे प्रतिबिंब बनता है, छोटा होता है। जैसे जैसे वस्तु दर्पण के पास आती है प्रतिबिंब छोटा होता जाता है, लेकिन जब सी पे वस्तु पहुँचती है तो बराबर हो जाते हैं दोनों, और सी से आगे जब वस्तु बढ़ती है तो प्रतिबिंब बड़ा बनने लगता है। तो मान लीजिए हमने सी के आगे सी और एफ के बीच में वस्तु ले ली, कोई वस्तु हमारी क्या है, ए बी है। यहाँ से दो किरणें चलेंगी, एक चलेगी मुख्य अक्ष के समांतर, जो मुख्य अक्ष के समांतर गई है वो कहाँ से जाएगी, वो इसके फोकस से होकर के जाएगी। तो ये फोकस से होकर चली गई किरण। हम्म, दूसरी किरण हमने मान लीजिए इसके हम फोकस से ही पास कर देते हैं। जो समांतर गई वो फोकस से होकर गई, दूसरी किरण हमने क्या किया, इसके फोकस से पास कर दी। तो जो फोकस से किरण पास की है वो कहाँ जाएगी, वो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। और यहाँ पे आप जहाँ पे जाकर के एक दूसरे को कट करेंगी वहीं पे प्रतिबिंब बन जाएगा। तो देखिए प्रतिबिंब हमारा कैसा बन गया, ए डैश बी डैश। ये वास्तविक भी है और बड़ा भी है। तो स्थिति हमारी कौन सी, वस्तु की स्थिति क्या हो गई, सी व एफ के बीच में, वस्तु सी व एफ के बीच में होगी। तो ये हमारा इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं।